सुरिरंजनि भंजनि महिभारा जो भगिवन्ति लीनिय वितारा तो मैं जाई वेरू अठी करहू प्रभूसरी प्रानित जीव वितारहू देवताओं को आनंद देने वाले और प्रत्वी का हार भार हरन करने वाले भगवान नहीं यहीं अप्तार लिया है तो मैं जाकरके उनसे हट पूर्वक के बैर करूँगा और प्रभू के वान के आगात से प्रान छोड़ करके भव सागर से तरह जाऊँगा ओही भंजनों ने तामस देहा मने क्रम बचन मंत्र ड्रड एहा जो नरे रूपे भूपे सुते को हर यहो नारे जी तीन राने दो और इस तामस साइड से भजन तो होगा नहीं अतय मन बचन और कर्म से यही ड्रड निश्य है और यदि ये मनुस रूप कोई राजकुमार होंगे तो उन दोनों को रण में जीत करके उनकी इस्त्री को हर लूँगा चला अकेला जान चड़ी तहवा यहां रामे जसी जूती बनाई सुना हूं ओ मासो कथा सुहाई और यों विचार करके रावन रत पर चंड़ कर अकेला ही वहां चला जान समद्र के तड़ पर मारीच रहता था और सिप जी कहते हैं कि हे पारवती यहां रामचंद्र जी ने जैसी युक्ती रची वह सुन्दर कथा सुनो लक्षमन जी जब कंद मूल फल लेने के लिए बनमे गए तब अकेले में कृपा और सुक्के समुए सी रामचंद्र जी हसकर जान की जी से बोले सुना हू प्रिया व्रते रुचिर सुशीला मैं कच्छू करवी लले ते नरे लीला तुम्हें पावके महू करहू निवासा जो लगी करो निसाचरे नासा हे प्रिया हे सुन्दर पत्ती व्रते धर्म का पालन करने वाली सुशीले सुनो मैं अब कुछ मनोहर मनुश लीला करूँगा इसलिए जब तक मैं राक्षचो का नास करो तब तक तुम अगनी में निवास करो जब ही राम सब कहा बखानी प्रभू पदे धरी है अनलिसमानी निजे प्रती बिंबीरा की तैसीता तेसा Coordin रूपि सुविनीता और शीता जी ने जो ही सब समझकर के कहा त्योही शीता जीने प्रभू के चर्णों को हरदे में धर करके अगनी में समा गई और सीता जी ने अपनी ही छाया मोर्थी वहां रख दी जो उनके जैसे ही सील स्वाब और रूप बाली और वैसे ही ब्रह्म्र थी लच्छी मना हूँ यह मरम उने जाना जो कचू चरिती रचा भगिवाना दसी मुखे गयाओ जहां मारी चा और भगवान ने जो कुछ लीला रची इस रैच को लक्षमन जी वी नहीं जाना और स्वार्थ परायाण और नीच रावन वहां गया जहां मारी च था और उसको सिर्नवाया नवनी नीच के अती दुखिदाई जिमियं कुशिधन उरगी विलाई वैदायक के खेले के प्रियवानी जिमियं काले के कुसम भवानी और नीच का जुकना ही अत्यांते दुखदाई होता है जैसे अंकुष धनुष साप और बिल्ली का जुकना हे भवानी दुष्ट की मीठी वानी भी उसी प्रकार भै देने वाली होती है जैसे विनारतो के फूल करी पूजा मारीची तवे सादर पूछी बाते कवन हे तुमने व्यग्र यती अकिसर आयहूताथ तब मारीच ने उसकी पूजा करके आदर पूर्वगबाद पूछी हे ताथ आपका मन किस कारण इतना अधिक व्यग्र है आप अकेले आये हैं दसे मुख सकले कथा तेही आगे कही सहिती अभीमानिय भागे होव कपटे म्रगे तुम्हे चले आरी जेही विदी हरे अनोन पेनारी वागहिन रावण ने सारी कथा अभीमान सहित अब उनके सामने कही और फिर कहा कि तुम छल करने वाले कपट म्रग बनो और जिस उपाई से मैं उस राजबदू को हर्द लाओं तेही पुने कहा सुना हूं दसे सी सा तेनरे रूपे चरा चरई सा तासो ताते वयरू नहीं कीजे मारे मरिये जी आये जीजे तब उसने मारिच ने कहा कि हे दसी सुनिये वे मनुस रूप में चरा चर के इस्वर हैं हे तात उनसी वयर ने कीजे उन्होंने मारने से मरना है और उनके जिलाने से ही जीना होता है सबका जीना उन्होंने की यदिन है मुनी मखी राकने गय हु कुमारा विनु फर्सरी रगु पती मुही मारा सति जोजन आय हु चन माही तिन सने वयरू किये फाले नराही तिन सने वयरू किये भाले नाही यही राजकुमार मुनी विश्वा मित्र के यक्की रक्षा के लिए गए थे और उस समय से रगुनाच जी ने विना फलकावान मुझे मारा था जिससे मैं छणवर में सौ योजन पर जागिरा और उनसे बेर करने में कोई भलाई नहीं है मेरी दसा तो भंगी के कीड़े की सी हो गई है अब मैं जहां तास्री राम लक्ष्मन दोनों भाईयों को ही देखता हूँ ही तात यदी भी मनुस हैं तो भी बड़ी सूर्वीर हैं उनसे ब्रोध करने में पूरा ने पड़ेगा सफलता नहीं मिलेगी जही ताड का सुभा हुगती खड़ेओ हरे को दंडे खरेदू सनी तिसी रावंधेओ मनुजी की असी वरीबंड और जिसने ताड का का और सुभाव को मार करके सिपजी का दनुश तोड़ दिया है और खड़ दूसन और त्रीसरा का वद कर डाला है ऐसा प्रिचंड वली ही कहीं मनुस हो सकता है जाहू भवने को ले कुसली विचारी सुनती जरादी नई सी वहुगारी गुरु जी मी मूडे का रमी ममी बोदा कहू जगे मोही समाने को जोदा अतै अपने कुल की कुसल विचार करके आप घर लोट जाएए यह सुनकर के रावन जल उठा और बहुसी गालिया दी दुर बचन कहे और कहा अरे मूर्ख तू गुरु की तरह मुझे ग्यान सिखाता है बता तो संसार में मेरे समान युद्धा कौन है तब वे मारीचे हर्दय अनुमाना नवही विरोद नहीं कल्याना सश्त्री मंी प्रभू सठी धनी वेदे बंदी कभी भान से गो नहीं तब मारीच मैं हर्दय मैं अनुमान किया कि सश्त्र धारी मंी भीर जानने वाला समर्थ स्वामी, मूर्ख धनवान, वैद भाट कवी और रसुया इन नो व्यक्तियों से ब्रोध करने में कल्यान नहीं होता है ओ वैभाती देखा निजी मरिना तविता की सी रगुनाय कि सरिना ओ तरुदेती मोही बदवी अभागे कसी ने मरो रगुपती सरिला आगे तब मारिज ने दोनों प्रकार से अपना मरण देखा तब अपने उसने सी रगुनाद जी की सरंड तकी अथार्थ उनकी सरंड जाने में ही कल्यान समझा सोचा की उत्तर देते ही ना ही करते ही है अब आगा मुझे मार डालेगा और फिर सी रगुनाद जी के बान लगने से ही क्योंने मरो असी जी जानी दसान निसंगा चला रामि पद प्रेमि अभंगा मने अतिहर सी जवानि नते ही मने अतिहर सी जनावि नते ही आजू देखे हो परमिसने ही हर दे मैं ऐसा समझ करके वे रावन के साथ चला और स्री राम जी के चरणों में उनका अखंड प्रैम है उसके मन में इस बात का अतियांत हर्ष है कि आज मैं अपनी परम इसने इसी राम जी को देखूंगा किन्तु उसने यह हर्ष रावन को नहीं जनाया निजी परम पीतम देखी लोचन सुफल करी सुखे पाईयो की क्रोधी जाकरी भगती अस्ति सवीश बसिकरी निरिवानी दायक की क्रोधी जाकरी भगती अविसही बसिकरी निजी पानी सरी संधानी सो मोही वादेही सुखे सागरी हरी वह मन ही मन सोचने लगा अपने परम प्रियतम को देख करके नेत्रों को सफल करके सुपाऊंगा और जानकी जी सहीद छोटे भाई लक्षमन जी सहीद समेत किरपा निदान स्री राम जी के चरणों में मन लगाऊंगा जिनका क्रोध भी मोक्स देने वाला है और जिनकी भक्ती उन अवस किसी के बसमेने होने वाले स्वतंत्र भग्वान को भी बसमें करने वाली है वे ही आनंद के समुद्र स्रीहरी अपने हातों से वान सांद करके मेरा वद करेंगे ममि पाचे धरी धावते धरी सरासनिवाने फिर फिरी प्रबहु विलो कया हूँ धने सो धने नेमो समयान धनुस्वान धारन की हुए मेरे पीछे पीछे प्रत्वी पर पकड़ने के लिए दोड़ते हुए प्रबु को मैं फिर फिरा कर देखूंगा और मेरे समान धन दूसरा कौन नहीं है तेही बने निकटी दसानने गया हूँ तवी मारी चिका पटी म्रगी भया हूँ अतीवी चित्री का चूबर निने जाई कनकी देही मनी रचिती बनाई जब रावन उस बन के जिस बन में से रगुना जी रहते थे निकट पहुंचा तब मारी च कपट म्रग बन गया और वह अत्यंती ही विचित्र था कुछ बनन नहीं किया जा सकता और सौने का सरीर और मनियों से जड़ करके बनाया था सीता परमे रोचिरी म्रगी देखा अंग अंग सुमानो हरे बेसा सुना हूँ देवी रगु वीरी क्रिपाला एही म्रगे करयाती सुन्दर छाला और सीता जी ने उस परम सुन्दर हिरन को देखा जिसके अंग अंग की छटा अत्यंत मनोवर थी वे कहने लगे की हे देव हे क्रपालू रगु भी सुनिये इस म्रग की छाल वहूती सुन्दर है सत्य संदे प्रभू वंधिकरिये ही आनहुचर में कहती वैदे ही तवी रगुपती जानती सविकारने उठे हरसी सुरे काजु सवारने जानकी जी ने कहा कि हे सत्य प्रते के प्रभू इसको मार करके इसका चमडा ला दीजिए तव सी रगुना जी मारिज की कपट म्रग बनने का सब कारण जानते हुई भी देवताओं का कारिये बनाने के लिए हरसी तो करके उठे म्रगी वी लोकी कटी परिकरी बांधा हिरन को देख करके सी राम जी ने कमर में फेटा बांधा और हाथ में दनुस ले करके उस पर सुन्दर वान चंडाया फिर प्रभू ने लक्ष्मन जी को समझा करके कहा कि हे वाई बन में बहुसी राक्षस फिरते हैं सीता के रिकरहु रखिबारी बुद्धी विवेकी वली समय विचारी प्रभु विलोकी चला म्रगी भांजी धायराम मुसरासने सांजी तुम बुद्धी और विवेक के द्वारा बल और समय का विचार करके सीता की रखवाली करना प्रभु को देखकर म्रग भांग चला और सी राम चंडरी जी धनुश्चना करके उसके पीछे दोड़े निगमों ने तीसी भी ध्यान ने पावा माया म्रग पाच्छे सोधावा कब हो ने कटे पुनी दूरी पर आई कब हो के प्रेकटे कब हो छे पाई वेध जिसके विशे में नेती नेती कहकर रह जाते हैं और सिब जी उन्ने ध्यान में नहीं पाते हैं और अठर्थ जो मन और वानी से निरंतर परे हैं वेही सी राम जी माया से बने हुए म्रग्के पीछे दोड रहे हैं वे कभी निकट आ जाता है और फिर दूर भाग जाता है कभी तो प्रगट हो जाता है कभी छिप जाता है प्रगटती दूरती करती छली भूरी एही विदी प्रवोही गया उले दूरी तवी तकी रामी कठीनी सरी मारा धरनी पर उकरी गोरी पुकारा और इस प्रिकार प्रिगट होता है और छिपता हुआ बहुतरी छल करता हुआ वे प्रभु को दूर ले गया है तब सी राम चंद्री जी ने तक करके निदाना साध करके कठोर वान मारा है जिसके लगते ही वे गोर सब्द करके प्रत्थिवी पर गेर पड़ा है पहले लक्षमर जी का नाम ले करके उसने पीछी मन में सी राम जी का इस्वरण किया और प्राण त्याग करते समय उसने अपना राक्षा सी शरीर प्रिकट किया और प्रेम सहिद स्री राम जी का इस्वरण किया अंतरे प्रेमे तासु पहिचाना मुनी दूरे लवे गती दी नहीं सुजाना सुजान सर्वकिशी राम जी ने उनके हर्दे में प्रेम को पैचान करके उसे वह गती अपना परमपत दिया जो मुनियों को भी दुरलब है बिपुले सुमने सुरिवारे सही गाव भी प्रभुगोने गाथे निजिपद दीन असुरे कहू दीन वंधुर गुनात देटा भव से फूल बर्षा रहे हैं प्रभुको गुण की गठाएं इस्तुतिया गा रहे हैं और स्षी रगुनात जी ऐसी दिन बंदु हैं उन्होंने असुरों को भी अपना परमपत दे दिया है खले वधी तुरंत फिरे रगुवीरा सोई चापे कर इकटी तु नीरा आरते गीरा सुनी त जब सीता कहे लक्षी मने सने परमे संभीता दुष्ट मारीच को मार करके सी रगुवीर तुरंत लोट पड़े हाथ में दनुस और कमर में तरका सोवा दे रहा है इधर जब सीता जी ने दुख वरी बानी मरते समय मारीच का हाई लक्ष्मन की आवास सुनी तो बेवी बहुत भेवीत हो करके लक्ष्मन जी से कहने लग जाहू बेगी संकट यति भ्राता लच्छी मने वी हसी कहा सुनू माता ब्रकोटी वीलास श्रश्टी ले हुई सपने हु संकटी पराई की सोई तुम सिग्री जाओ तुमारे भाई बड़े संकट में हैं लक्ष्मन जी ने हसकर के कहा कि हे माता सुनो जिनके व्रकोटी विलास वहें सारे मत्र से सारी स्रश्टी का प्रले हो जाता है वे से राम जी क्या कभी सुपन में भी संकट में पढ़ सकते हैं मरमे बचने जब शीता बोला हरी प्रेरिती लक्षी मानी मने डोला वने दिसी देविसों पी सभी का हूँ चले जहां रावने ससी राहू इस पर जब शीता जी ने कुछ मरम बचन हर्दय में चुमने वाले बचन कहने लगी तब भगवान की प्रेणा से लक्षमन जी का मन भी चंचल हो उठा वे सी शीता जी को वन और दिसाओं के देवताओं को सौप करके वहां चले जहां रावन रूपी चंद्रमा के लिए र जाके डरी सुरी असुरी डिराई निसीने नींदे दिने आने ने खाही रावन सुना मोका दे करके यती सन्यासी के विश में सीता जी के समी पाया और जिसकी डर से देवता और देते तक इतना डरते हैं कि रात को नींद नहीं आती है और दिन में बरपेट अने नहीं खाते हैं सो दस सी सिस्वान की नाई इते उते चिताई चला वड़ी हाही इमी को पंथी पग देती खंगेशा रहने ते जितने वो दीव लेशा वही दस सिर्वाला रावन कुत्ते की तरह इधर उधर ताकता हुआ चोरी के लिए चला है काग वुसंड जी कहते हैं कि हे गरुड जी इस प्रिकार कुमार्ग पर पैर रखते ही सरीर में तेज तथा बुद्धी और वल्का लेश भी नहीं रह जाता है सुना पाकर कुत्ता चुके सी वर्तन भांडों में मूँ डाल करके कुछ चुरा ले जाता है उसे वंडियाई खेते हैं ना ना वीदी करी कथा सुहाई राजी नीतिव है पीती दिखाई कह सीता सुनो जती गोसाई वोले हूँ बचनी दुष्टी की ना आई रावन ने अनेको प्रिकार की सुहावनी कथाय रच करके शीता जी को राजनीतिव है और प्रेम दिख लाया शीता जी ने कहा है यती गोसाई सुनो तुमने जो दुष्ट की तरह बचन कहे हैं तब रावन निरिजी रूप दिखावा भई सबे जब नाम सुनावा कह सीता दरी दीर जुगाड़ा आई गयो प्रभू रहू खले डाड़ा तब रावन ने अपना असली रूप दिखाया और जब राम नाम सुनाया तब तो सीता जी वहवीत हो गई उन्होंने घेरा दीर जर करके कहा कि अरे दुष्ट खड़ा तो रह प्रभू आ गए जिमी हरी बंदुही छोद्री समी चाहा वैसी काली वसी निसी चरे नाहा सुनती बचनी दसी सी सी रिसाना मनी महुचरनी बंदी सुखी माना और जैसे सिंगी की इस्तिरी को तुछी खर्गोश चाहे वैसे ही अरे राक्षस राज तू मेरी चाहा करके काल की बस हुआ है ये बचन सुनते ही रावन को क्रोध आ गया परन्तु मन में उसने शीता जी के चरणों की बंदना करके सुख माना फिर क्रोध में भरकर के रावन ने शीता जी को रत पर बैठा लिया और वै बड़ी उतावली के साथ आकास मारक से चला है फिर डर के मारे उसने रत हांकाई नहीं जाता था हा जग एक वीरी रगुराया केहिया पेरा दिवी सारे हुदाया आरती हराने साराने सुखी दायके हा रगो को लेसा रोजी देने नायके शीता जी बलाब कर रही थी हे जगत के एदित्य वीर सी रवना जी आपने किस अपराज से मुझे पर दया बला दी है हे दुख के हरने वाले हे संडगत को सुख देने वाले हे रवकुल रूपी कमल के सूरी है हे लक्षी मने तुम्हारी नहीं दोशा सो फल पायो की नहूं रोशा विवी दिवी लापी करती वैदी ही भूरी क्रिपा प्रभू दूरी सने ही हे लक्ष मन तुमारा दोश नहीं है मैंने क्रोध किया इसका फल पाया है स्री जानकी जीने भहुत प्रकार से विलाप कर रही है और प्रभू की क्रपा तो बहुत है परन्तु भी इसने ही प्रभू बहुत दूर रह गए है विपती मोरी को प्रभू ही सुनावा पुरोडा से चहरा सब खावा सीता के विलापे सुनी भारी वै चराचर जीवी दुखारी प्रभू को मेरी है विपती कौन सुनाए यग के अन को गदा खाना चाता है सीता जी का भारी विलाप सुनकर के जड़ जेतन सभी जीव दुखी हो गए गीदी राजी सुनी आरती बानी रगु को ले तिलकी नारी पहिचानी अदमी निसाचर ली ने जाई जिमी मरेची वसी कपी लागाई और गिद राज रजटाई उने सीता जी को दुख वरी वानी सुनकर के पहचान लिया कि ये रगुल तलक्सी राम चंदर जी की पत्नी है उसने देखा कि नीच राक्षस इनको बुरी तरह लिये जा रहा है जैसे कपीला गाई मलिच के पाले पड़ गई हो सीते पूत्री करशी जनीत्रासा करयाउ जातु धाने करिनासा धावा क्रोधि वन्ति खगी कैसे छूटाई पवी परिवति काहू जैसे वह वोला है सीते पूत्री भे मत कर मैं इस राक्षस को नास करूँगा यह कहकर कि भे पक्षी क्रोध में भर करके कैसे दोड़ा जैसे परवति की और बज्र छूटता हो रे रे दुष्टी डाड़ी की नी होई निर्वे चले सीने जाने ही मोही आवति देखी क्रेतांति समाना फिर दसी कंदर कनी अनुमाना उसने ललकार करके कहा कि रे रे दुष्ट खड़ा क्यों नहीं होता है निडर हो करके चल दिया है मुझे तूने नहीं जाना है उसको यम्राज की समान आता हुआ देख करके रावन घूम करके मन में अनुमान करने लगा की मेना की की खगि पती होई ममी वले जानी सहिती पती सोई जाना जरठी जटायू एहा ममिकरती रथी छाड़ ही देहा यह या तो मेना प्रवत है या पक्षियों का स्वामी गरुड है पर वह गरुड तो अपने स्वामी विश्णु सहित मेरे बल को जानता है कुछ पास आने पर रावण ने उसे पैचान लिया और बोला यह तो वुड़ा जटायू है यह मेरे हाथ रूपी तीर्थ में सरीर छोड़ेगा सुनते गी देक्रोदातु रिधावा कह सुनू रावणी मोरे सुनावा कह सुनू रावणी मोरी सिखावा तजी जाने की ही कुछ लिग रहे जाहू ना ही ते असे हो यही बहू बाहू यह सुनते ही गी दिक्रोद में वर करके बड़ी वीक्सी दोड़ा और बोला रावण मेरी सिखावन सुन। जानकी जी को छोड़ करके कुछल पूर्वक अपने घड़ चला जा। नहीं तो ही बहूत बुजावाले ऐसा होगा की रामिरो से पावक अति घूरा हो है सकले सफले को ले तोरा उतरुने देती दसाननी जोदा तबही गी दिधावा कारी क्रोदा। और सी राम जी के क्रोद रूपी अत्यंत ब्यानक अग्रीम में तेरा सारा बंस पतिंगा हो करके वस्म हो जाएगा। युद्धा रावन को छुत्तर नहीं देता है तब गिद क्रोद करके दोड़ा। दरी कची भी रत की निमही गीरा सीताई राखी गी दिपुनी फीरा। चोचनी मारी विदार सिदेही दंड एकी भै मुरिचा तेही। उसने रावन के बाल पकड़ करके उसे रत के नीचे उतार लिया। और रावन प्रत्वी पर गिर पड़ा। और गिद सीता जी को एक ओर बेठा करके फिर लोटा। और चौच से मार मार करके रावन के सरीर को विदर्ण कर डाला। इससी भैई गड़ी के लिए मूर्शित हो गया। तब खिसी आए हुए रावन ने क्रोध यूग तो करके अत्यांत विहाना कटार निकाली। और उससे जटायू के पंक काड़ डाले। पक्षी जटायू से राम जी की अद्वुत रीला का स्वरन करके प्रत्वी पर गिर पड़ा। सीता ही जानी चंडाई वहोरी चला उताई लित्रा सिने थोरी। करती भी लापी जाती नवी सीता व्यादी विवसी जनुम्रगी संभीता। और सीता जी को फिर रत पर चणा करके रावन वही उताब लेके साचला उसी भे कम ने था। सीता जी आकास में व्लाब करती हुई जा रही है। मानो व्याद की बस में पड़ी हुई जाल में फसी हुई कोई भेवी तरनी हो। गिरी परी कपेनी निहारी गिरी परी बैठी कपेनी निहारी करी हरी नाम दीनी पटी डारी एही विदी सीता ही सोले गया हूँ वन असो की महराकत भाया हूँ। और परवत पर बैठे हुए बंदरों को देख करके सीता जी ने हरी नाम ले करके वश्त डाल दिये और इस प्रकार वह सीता जी को ले गया और उन्हें असुक बन में जा रखा। हाई पर आखले पहुँ विधी वह अरू प्रीती देखाई तब असो के पाद पेतरे राखे सी जतने कराई। और शीता जी को बहुत प्रकार से वह और प्रीती दिखला करके तब वह दुष्ट हार गया और तब उन्हें यत्म कराके सब व्यता ठीक कराकरके असो के ब्रक्ष के नीचे रख दिया। जेही वीदी कपटी को रंगी संगी धाई चले सिरी रामे सो छबी सीता राखी उरे रटती रहती हरी नाम। और जिस प्रकार कपट मरक के साथ सी राम जी दोड़ चले हैं उसी छबी को हरदे में रख करके भी हरी नाम रटती रहती हैं। जनकी सुता परी हरा हुआ केली आता हुता ती बचनी मम पेली। इदर सी रगनाजी छोटे भाई लक्षमन जी को आते देख करके ब्रह्म रूप में बहुती चिंता की और कहा की हे भाई तुमने जनकी को अखेला छोड़ दिया है और मेरी अग्या का उलंगन कर यहां चले आए हो। निशी चरे निकरी फिराई बनी माही ममे मनी सीता आस्रमे नाही गही पदे कमाली अनुजी करी जोरी कयो नाती का चुमोही ने खोरी राक्षसों के जुंड बन में फिड़ते रहते हैं मेरे मन में ऐसा आता है कि शीता जी आस्रम में नहीं है चोटे भाई लक्षमन जी ने शी राम जी के चरण कमलो को पकड़ करके हाद जोड़ करके कहा कि हे नात मेरा कुछ भी दोश नहीं है अनुजी समेत गई प्रभू तेवा गोदावरी तट आस्रम जैवा आस्रम देखी जाने की ही ना भई विकल जसी प्राक्रत दीना और लक्षमन जी सहित प्रभू सी राम जी वहां गए जहां गोदावरी के तट पर उनका आस्रम था और आस्रम को जान की जी से रहित देखरके सी राम जी साधरन मनुष की भाती व्याकुल और दीन हो गए है हागोने खाने जाने की सीता रूपे सीले ब्रतिने में पुनीता लक्षिमने समूजाए बहु भाती पूछते चले लता ता रूपाती विविलाप करने लगी कि हागोनों की खान जान की हे रूप सील ब्रत और नियमों से पवित्र सीते लक्ष्मन जी ने बहुत प्रकार से समझाया तब सी राम जी ने लताओं और व्रक्षों की पंक्तियों से पूछते हुए चले हैं एक खगी म्रगी हे मदुकरी स्रेनी तुम देखी सीता म्रगी नेनी खंजन सुके कपोती म्रगी मीना मदुपे निकरी को किला प्रेवीना हे पक्षियों हे पसुओं हे भोरों की पंक्तियों तुमने कहीं म्रग नेनी सीता को देखा है क्या खंजने तोता कवुतर हिरन मसली भोरो का समय और प्रिवीन कोयल कुंद कली दाड मिदामेनी कमले सरदेशा सी अभी भामेनी वरोने पासी मने ओजी धनु हंसा गजी के हरी निजी सुनाते प्रिशंसा कुंद कली अनार विजली कमल और सरद का चंदरमा और नागिन और वरोन का पास काम देव का धनुस हंस गज और सिंग ये सब आज अपनी प्रिशंसा सुन रहे हैं स्रीफले कनके कदली हरिसाई नेकुने संकी सकुची मने माही सुनो जाने की तो ही विनु आजू हरिसे सकले पाही जनी राजू वेल सुबन और केला अर्षित हो रहे हैं उनके मन में जरावी संका और संकुच नहीं है कि ही जान की सुनो तुमारे विना ये सब आप आज ही ऐसी अर्षित हैं कि मानो राज पा गए हो अथार्थ तुमारे अंगों के सामने ये सब तुछ अपमानित और लज्जित थे आज तुम्हें ने देख करके ये अपनी सोबा के अविमान में फूल रहे हैं कि मी सही जाती अनकी तुही पाही प्रियावेगी प्रेगटी सकसी नाही एही वीदी खोजती बिलिपती स्वामी मनहु महावी रही अतिकामी तुमने ये अनक इस परदा कैसे सही जाती है हे प्रिया तुम सीगरी प्रेकट क्यों नहीं होती इस प्रिकार अनंत ब्रहमन के और अनंत ब्रहमांडों के और महा मही मा मही और सरूपा सकती स्री सीता जी के स्वामी सी राम जी सीता जी को खोजते हुए इस प्रिकार विलाब करते हैं मानो कोई महाव विरही और अतियंते कामी पुरुसो पूरने कामे रामे सुखे रासी मनोजे जनेते मनोजी चरिते करे अजिय अविनासी आगे परागी देपती देखा सुमिरती रामे चरने जेने रेखा पूर्ण काम आनंद की रासी अजन्मा और अविनासी से राम जी मनुस्के से चरित्र कर रहे हैं आगे जाने पर उन्होंने ग्रद्पती जटाईयू को पड़ा देखा है वैसी राम जी के चरनों का अस्मन कर रहा है जिसमें ध्वजा कुलिस आदी को रेखाएं हैं और चिन्न हैं कारिशारोजी सिरिपारिशेवू क्रिपास इंदू रगवीरे क्रिपास आगर सी रगवीर ने अपने करकमलों से उसके सिर को इसपर्स किया और उसके सिर पर करकमल फेड़ दिया और सुबाक धाम सी राम जी का परम सुन्दर मुख देख करके उनकी सब पीड़ा जाती रही तब ही कह गीदी बचन धरी धीरा सुना हु रामी भंजन भव मीरा ना थी दसानन यह गति की नी तेही खले जनकी सुतारी रीनी तब धीरज धर करके गीद ने यह बचन कहा कि हे भव जन्म रित्यु के भेका नास करने वाले सी राम जी सुनिये हे नात रावन ने मेरी यह दसा की है उसी दुष्ट ने जानकी जी को हर लिया है ले दच्छन दिसी गयो गोसाई बिली पती अती को रारी की नाई दरसी लागी प्रभू राख्यो प्राना चलाने चहते अविक्रिपा निदाना हे गोसाई वह उन्हें लेकर के दच्छन दिसा को गया है सीता जी कुर्ज की तरह अत्यंति वलाब कर रही है हे प्रभू मैंने आपके दरसनों के लिए प्रान रोक रखे थे हे क्रिपा निदान अब ये चलना ही चाते हैं रामि का हाता नुराख हुताता मुखि मुसी काई कही तेही बाता जाकरे नामी मरते मुखुप आवा अधिमव मुकोते हो इस्रुती गावा और स्री राम चंदर जी ने कहा कि हे तात सरीर को बनाए रखिये तब उसने मुस्कराते हुए मुसे ये बात कही कि मरते समय जिनका नाम मुख में आ जाने से महान पापी भी मुक्त हो जाए ऐसा वीद गाते हैं सो ममे लो चने गोचर आगे राखो दे हिनाथ के खागे जली भरी नया निका है रगुराई ताति कर्मे ने जिते गती पाई वही मेरे नेत्रों के विश्य होकर के सामने खड़े हैं हे नाथ अब मैं किस कमी की पूर्टी के लिए देखो रखो नेत्रों में जल्वर करके सी रगनाजी कहने लगे ही तात आपने अपने शिष्ट कर्मों से दुरलब गती पाई है पारे हिती बसी जिने की मनि माही तिने काहूं जगी दुरलबी का चुनाही तनुत जीताती जाहूं मम्मिधामा देव काहे तुमें पूरा निकामा जिनके मन में दूसरों का हित बचता है और समाया रहता है उनके लिए जगत में कुछ भी कोई भी गती दुरलब नहीं है हे तात सरीर छोड़ करके आप मेरे परमधाम में जाईए मैं आपको क्या दू आप तो पूर्ण काम और सब कुछ पा चुके है हे तात सीता हरन की बात आप जाकर के पिता जी से ने कहिएगा यदी मैं राम हूँ तो दसमुख रावन कुटुम्ब सहित वहां आकर के स्वम्ही कहेगा गीदी देहिता जीदरी हरी रूपा वूसन बहुपट पीती अनूपा स्याम गाती विसाले भुजिचारी अश्तुती करतिनायनी भरी भारी जटायू ने गिदी की देत्या करके हरी का रूप धारन किया और बहुसे अन्पम दिब आबुसन और पीतांबर पहन लिए श्याम सरीर है विसाल चार बुजाये हैं नेत्रों में प्रेम तथा आनन्द के आस्वों का जल भर करके भैश्तुती कर रहा है जैरामे रूप अनूप निरी गुने सगे निगुने प्रेरकी सही दसे सीसी बाहु प्रेचंड खंडने चंड सरी मंडने मही पायोदी गाती सारोजी मुखी राजी वियायती लोचनम नितिनो मीरा मुक्रे पाली बाहु विसालि भविवैमो चनम हे राम जी आपकी जैहो आपका रूप अनूपम है आप निर्गुन है सगुन है और सत्यी गुणों के माया के प्रेरक हैं दस्सिर वाले रावन की प्रचंड भुजाओं को खंड खंड करने के लिए प्रचंड वान धरन करने वाले प्रत्वी को सुसोवित करने वाले जल्युक्त मेगे के समान स्याम सरीर वाले कमल के समान मोखे और लाल कमल के समान विशाल नेत्रों वाले और विशाल भुजाओं और भब ऐसे चुड़ाने वाले कृपालू सी राम जी मैं नित्या आपको नमस्कार करता हूँ बलं प्रेमे नदादी मज्यम ब्यक्तमे कम गोचरम गोविंदी गोपरे द्वदरम विज्ञाने घने धरन धीररम विज्ञाने घने धना धरनी धरम जे रामे मंत्री जपते जन्ते अनन्ते जने मने रंजनम निजी नो मी रामे अकाम प्रियका मादी खली दले गंजनम आप ए परीमितवल वाले हैं अनादी ए जनमा ए व्यक्त निराकार एक अगोचर ए लक्ष गोविंदी वेद वाक्यों के द्वरा जानने योगे इंद्रियों से अतीत जनमरंण सुख दुख हरस सूख आदी द्वंदों को हरने वाले हैं विज्ञान की घनमोर्ती और प्रतिवी के आदार हैं जो संते राम मंत्र को जबते हैं उन अत्यमत सेवकों के मन को आनन्द देने वाले हैं उस निसकाम प्रही निसकाम जनों के प्रहमी और उन्हें प्रिय और काम आदी दुष्ट दुष्ट व्रतियों के दलका दलन करने वाले सी राम जी मैं निति नमस्कार करता हूँ जेही स्रुती निरंजयन ब्रह्मा व्यापत्ग विरजी अजी कही गाव ही करी ध्याने ग्याने वीरागी जोगी आने कि मुनी जेही पाव ही सो प्रगटी करूना कंदी सोवा ब्रांदी अगी जगी मोह ही म में हर्दय पांका जेही ब्रहंगी आनांगी बहुचा भी सो ही जिनकी सुरुतिया निरंजन माया से परी ब्रह्मा व्यापक निर्विकार और जन्वे रहित गे करके गान करती है मुनी जिसे ध्यान ग्यान वेराग और योग आधी अनेक साधन करके पाते हैं वेही करुणा कंद सोवा के स्वंवे स्वंश्री भगवान प्रेकाटो करके जड़ चेतन समझ जगत को मोहित कर रहे हैं मेरे हर्दै कमल के भ्रहम रूप उनके अंग और अंग में बहुत से काम देवों की छबी सोवा पा रही है जो अगमे सुगमे सुभावी निरी मले असमे समसी तली सदा पायस्ति जैंत्मे जोगी जतन करी करति मनी गो वसी सदा सो रामी रमानी वासी संतती दासी वसीत्री भूमिन दनी ममे उरे वसाउसो समने संस्रती जासु की रती पावनी जो अगम और सुगम है निर्मल सुभाव है बिसम और सम है सदा सीतल है मन और इंद्रियों को सदा बसमे करते हुए योगी बहुत सादन करने पर जिने देख पाते हैं वे तीनों लोकों के स्वामी रमानी वासी रामजी निरंतर अपने दासों के बसमे रहते हैं वे ही मेरे हड़े में निवास करे जिनकी पवित्र कीर्थी आवा गमन को मिटाने वाली है अवीर अले भगती मांगी वरी गी दिगयो हरी धाम तेही की क्रिया जतो चिते निजिकर की नहीं राम अखंड भक्ती का वर मांग करके ग्रद्रा चटा यूश्री हरी के परमधाम को चला गया और सी राम चंद्र जी ने उनकी धाकर्म आदी सारी क्रियाएं यतो यूग अपने हाथों से की है कौमले चिति अती दीनी दयाला कारने विनु रगुना थे क्रिपाला गीद अदमे खगे आमे सी भोगी गती दीनी जो जाचती जोगी सी रगुना जी अत्यांत कौमल चित वाले दीन दयालू और विनाही कारण क्रिपालू है गिद पक्षियों में अधम पक्षी और मासा हारी था उसको भी भैद दुरलब गती दी जिसे योगी जन मांगते रहते हैं सुना हूं ओ माते लोगी अभागी हरीत जी होई भी सैया नुरागी पोनी सी तैखो जाती दो उबाई चले भी लोकती बनी बहुत आई सिप जी कहते हैं ही पारवती सुनो वे लोग अभागे हैं जो भगवान को छोड़ करके वेश्यों से अनुराग करते हैं फिर दोनों भाई सीता जी को खोशते हुए आगे चले हैं वे बनकी सगंता देखते जाते हैं सकोली लतावी टपी घनी कानने वह उखगी म्रगे तहगजी पंचानने आवती पंती कवदी नी पाता तैस अभी कही सापी के बाता वे सगंवन लताओं और ब्रक्चों से बरा है उसमें बहुसे पक्षी म्रग हाथी और हिशिंग रहते हैं सी राम जी राश्ते में आते हुए कंबद राक्चस को मार डाला उसने अपने स्राप की सारी बात कही दुरिवासा मोही दीनी सापा प्रभुपदी पेखी मिटा सू पापा सुनू गंदर विकाया हु मैं तो ही मोही ने सुहाए ब्रह्मा को ले द्रोही भै बोला दुरवासा जी ने मुझे श्राप दिया था अब प्रभु के चरणों को देखने से भै पाप मिट गया है सीराम जी ने का ही गंदर विसनो मैं तुम्हे कहता हूँ ब्रह्मान कोल से द्रोही करने वाला मुझे नहीं सुहाता मनिक्रम बचन कपटेता जी जो करेभू सुरु सेवे बोई समेत वरेची सेवे वसिता के सब देव मन बचन और कर्म से कपट छोड़ करके जो भूदे ब्रह्मन की सेवा करता है और मुझे सहित ब्रह्मा सेव आदी सब देवता उसके बस में हो जाते हैं सापते ताड़ती पर उसी कहोंता बेप्रिपूजिय से गावई संता पोजिये बेप्रिसी लेगो नहीना सुद्र नेगोने गने ग्याने प्रेवीना स्राव देता हुआ मारता हुआ और कठोर वचन कहता हुआ भी ब्रह्मन पोजिये हैं ऐसा संत कहते हैं सील और गुण से ही नहीं ब्रह्मन पोजिये हैं और गुण गणों से युक्त और ग्यान में निपुण भी सुद्र पोजिये नहीं है और सी राम जी ने अपना धर्म भागवा धर्म कह करके उसे समझाया अपने चरणों में प्रेम देख करके भै अपने मन को भाया और उसके बासी राम जी के चरण कमलों में सिन नवा करके वै अपनी गती गंदर्व को शरूब जाकर पाकर के आकास में चला गया ताही देही गती राम उदारा सवरी के आस्रम पगुधारा सवरी देखी राम ग्रह आए मुने के बच्चने समो जी जी एभाए उदार सी राम जी उसे गती दे करके सवरी जी के आस्रम में पदारे हैं और सवरी जी ने सी राम चंदर जी को घर में आये देखा है तब मुनी मतंग जी के बच्चनों को याद करके उनका मन प्रसंद हो गया है सरिशी जी लोचन बाहु विसाला जटा मुकोटे सिरी उरिवन माला स्याम गोरे सुन्दर दोवाई सवरी परी चर निला पेटाई कमल सद्रस नेत्रे विसाल भुजा बाले सिर्पर जटाओं का मुकोट और हरदे पर वनमाला धारन किये हुए सुन्दर सामले और गोरे दोनों भाईयों के चर नों में सवरी जी लिपट पड़ी प्रेमी मगनी मुखी बचनी ने आवा पुनी पुनी पदी सरोजी सिर्णावा सादरी जली ले चरनी पकारी पुनी सुन्दरी आसनी बेठारी बे प्रेम में मगन हो गई है मुक से बचन नहीं निकलता है वार वार चरण कमलों में सिर नवा रही हैं फिर उन्होंने जल लेकर के आदर पूरवक दोनों भाईयों के चरण दोए हैं और फिर उन्हें सुन्दर आसनों पर वेठाया है उन्होंने अत्यंत रसीले और स्वादिस्त कंद मूल और फल लाकर के सी राम जी को दिये हैं प्रभू ने बार बार प्रसंसा करके उन्हें प्रेम सहित खाया है पानी जोरी आगे भेडाडी प्रभा हुई विलो की प्रीति अतिबाडी केही विदी अज्तुती करो तुमारी अधमी जाती में जड़ी मती भारी फिर वे हाथ जोड़ करके आगे खड़ी हो गई रभू को देख करके उनका अतियंत बढ़ गया उन्होंने कहा मैं किस प्रकार आपकी इस्तितुई करूँ मैं नीज जाती की और अतियंत मूड बुद्धी हूँ अधमी ते अधमी अधमी अतिनारी तिनी मेह में मती मंदी अगारी कहर अगुपती सुनू भामिनी बाता मानौ एक भगती करे नाता जो अधम से भी अधम है इस्तियां उनमें अतियंत अधम है और उनमें भी ही पाप नासन मैं मंद बुद्धी हूँ सी रगनाजी ने का ही वामनी मेरी बात सुनू मैं तो किबल एक वक्ती ही इनका संबन्ध मानता हूँ जाती पाती कुले धर में बढ़ाई धने वले परिजने गुने चतुराई भगती ही ने नरे सोया ही कैसा विनू जले वारे दी देखाऊ जैसा जाती पाती, कुल धर्म, वडाई धन, वल कटुम्ब, गुन और चतुरता इन सब के होने पर भी भक्ती से रहित मनुस कैसा लगता है जैसे जल हीन वादल, सोबा हीन दिखाई पड़ता है नविदा भगती का यह उतोई पाई, साविधा ने सुनी धरुमने माही, प्रथमी भगती संत ने करे संगा, दूसरी रती मम्मी कथा प्रसंगा मैं तुमसे अब अपनी नवदा वक्ती कहता हूँ, तू साबदान हो करके सुन, मन में धरन कर, पहली वक्ती है संतों का संग, और दूसरी वक्ती है मेरी कथा प्रसंग में ब्रह्म गुरे पते पंकज सेवा, तीसरी भगती अमाने, चौती भगती ममे गोने गने, करही कपटे तजीगान तीसरी वक्ती है अविमान रहतों करके गुरु के चरण कमलो की सेवा, और चौती वक्ती है कि ये कपट छोड़ करके मेरे गुण समय का गान करे मंत्रे जापे ममें डड़े विश्वासा पंचमे भजने जो बेदे प्रेकासा चटे दमों सीले वी रती बहु कर्मा निरती निरंतरे सज्जने धर्मा मेरे राम मंत्र का जाप और मुझ में डड़ विश्वास यह पंचवी वक्ती है जो बेदों में प्रिसिद है चटी वक्ती है इंद्रियों का निग्रे सील अच्छा सुवाब और चरित्रे और बहुत कारियों सी बेराग और निरंतर संत पुरुसों के धर्म आचरण में लग सपने उनहीं देखा उपारी दोसा सात्वी वक्ती है जगतवर को समभाफ से मुझ में ओध प्रित राम में देखना और संतों को मुझ से ही अधिक अरकेर मानना आठवी वक्ती है कुछ मिल जाए उसी में संतोस करना और स्वतन में भी पराई दोसों को ने देखना नव में सर अले सवी सनी मशली ही ना म में भरोसी ही है हर असे ने दीना नवी महु एक हु जिने के होई नारी पुरुसी सचिराचरी कोई नवी वक्ती है सरलता और सब के साथ कपट रहित वर्ताब करना हर दे में मेरा भरोसा रखना और किसी भी अवस्ता में हर्स और विशाद काने होना इस नवों में से एक भी हुती है वह इस्त्री पुरुस जड़ जीतन में कोई भी हो सोई अती से प्रिये भामनी मोरे सकले प्रेकारे वह गती ड़डे तोरे जोगी ब्रांदी दुरी लवी गती जोई हे वामनी मुझे वही अत्यंत्य प्रिये है फिर तुमने तो सभी प्रकार की वक्ती ड़ड़ है अत्य जोगती योगियों को दुरलब है वही आज मैं तेरे लिए वही आज तेरे लिए सुलब हो गई है मामी दर्सनी फली परमी अनूपा जीवे पावी ने जी सहजी सरूपा जनके सुता कैसु दी भामनी जा नहीं कहू करी वरी गामनी मेरे दर्सन का परम अन्पम्फल यह है कि जीव अपने सहज सरूप को प्राप्त हो जाता है अब यदि तू गजगामनी जानकी जी की कुछ खवर जानती हो तो बता पंपा सरही जाहू रगुराई तैहो आई सुग्री में मिताई सोसवे कया ही देवी रगुवीरा जाने तहू पूछाऊ मती धीरा सब्री ने कहा ही रगुणाजी आप पंपा नामक सरोवर को जाईए वहाँ आपकी सुग्रीम से मित्रता होगी हे देव हे रगुवीर वैस सब हाल बताएगा हे दीर बुद्धी आप सब जानते हुए भी मुझे से पूछते है वारे वारे प्रभुपद पर सिरुनाई प्रेम सहित सब कथा सुनाई कही कथा सकली वी लोकी हरी मुखी हर्दय पदे पंकजी धरे तजी जोगी पावक दे हरी पदे ली निभाई जहने ही फिरे नरे विविदिकार में अधार में वहु मतिसो की प्रदित सब त्याग हु सब कता कहकर के भगवान जी के मुखे दर्शन करके हर्दय में उनके चरण कमलों को धारण कर लिया है और योग अगनी से दे को त्याग करके वह उस दुरलव हरी पद में लीन हो गई है जहां से लोटना नहीं होता है तुलशिदा जी कहते हैं कि अनेक प्रकार के कर्म अधर्म और भौसी मत ये सब सूख प्रद हैं ही मनुश्यों इनका त्याग कर दो और विश्वास करके सी राम जी के चरणों में प्रेम करो जाती ही ने अगी जान में मही मुक्ती की ही ने अशीनारे महामंदी मने सुखे चहसी ऐसे प्रबोही विसार जो नीच जाती की पापो की जन भूमी थी ऐसी इस्त्री को भी उन्होंने मुक्त कर दिया अरे महार दुरबुद्धी मन तु ऐसे प्रबु को भूल करके सुख चाता है चले रामे त्यागावने सोव अतुलिती वले नरे के हरिदो विरही वी प्रबु करती विसादा कहते कथा अने के संबादा से राम चंद्री जी ने उस बन को भी छोड़ दिया और वे आगे चले दोनों भाई अतुलिये वल्वान और मनुष्यों के सिंग के समान है प्रबु विरही की तरह विसाद करते हुए अने को कथाई और संबाद कहते हैं लक्षिमने देखू वे पेने कह सोबा देखाते के ही करे मने नहीं छोबा नारी सहिते सबेखा गेम्रागे ब्रंदा मान हुमोरी करते हही निंदा हे लक्षमन जरावन की सोबा तो देखो इसे देख करके किसका मन छुब्द नहीं होगा पक्षी और पस्वों के समय सभी इस्त्री सहित हैं मानो वे मेरी निंदा कर रहे हैं हमाई देखी म्रागी निकरी पराही म्रागी का यही तुम कहे भे नाही तुम्हे आनन्द करहू म्रागी जाए कांचने म्रागी खोजने आए हमें देख करके जब डरके मारे हिरनों के जुंड भागने लगते हैं तब रहनियां उनसे कहती हैं कि तुमको भे नहीं हैं तुम तो साधारन हिरनों से पैदा हुए हो अब तुम आनन्द करो यह तो सोने का हिरन खोजने आए हैं संगे लाइ करनी करी लेही मानों मोई सीखावनो देही सास्त्रे सुचिंते ते पुनी पुनी देखाई भूपि सुसे विते वसी नहीं लेखाई हाथी हतनियों को साथ लगा लेते हैं वे मानों मुझे सिख्षा देते हैं इस्त्रियों को कभी अकेला नहीं छोड़ना चाहिए भली बाती चिंतन किये हुए सास्त्रों को ही बार बार देखते रहना चाहिए अच्छी तरह सेवा की हुए राजा को बस में नहीं समझना चाहिए राखिये नारी जदपी उरी माही जुवती साष्ट्रिन रैपती वसी जाही देखाओ ताती वसंती सुहावा प्रियाही निमोही भैव पे जावा और इस्त्री को चाहे हरदय में ही क्योंने रखा जाए परन्तु युपती इस्त्री साष्ट्र और राजा किसी की वस में नहीं रहते हैं हे तात इस सुन्दर वसंत को तो देखो प्रिया के विना मुझको यह भै उत्पन कर रहा है मुझे विरह से व्याकुल वलही और विलकुल अकेला जान करके काम देव ने वन बोरे और पक्चियों को साथ ले करके मुझपर धावा बोल दिया है देखे गया उब्राता सहिती ता सुदोते सुनी बाते डेरा की नहू मना हू तवे कटको हटकी मने जात परन्तु जब उनका दूद यह देख गया है कि मैं भाई के साथ हूँ अकेला नहीं हूँ तव उसकी बात सुनकर के काम देव मालो सेना को रोक करके डेरा डाल दिया है बिटपी विसाली लता अरूजानी बिवीदी वितानी दिये जनुतानी कदली ताली वरिभुजा पता का कदली ताली परिधुजा पता का देखी ने मोहि धीरी मने जाका विसाल ब्रक्चो में लताय उल्जी हुई ऐसली मालूम होती है मानो नाना प्रिकार के तंबो तान दिये गए हो केला और ताड सुन्दर धजा पताका के समान है इन्हें देखकर के वही नहीं मुईत होता जिसका मन धीर है